हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और सबसे पहले आप सभी को बेस्ट ऑफ लक कल के एग्ज़ाम के लिए। अब देखिए, आपने रामायण में वो लास्ट टाइम जब युद्ध चलता है ना, तो उसमें सुना होगा कि यही रात अंतिम, यही रात भारी, है ना। तो अक्सर क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पिछले दो साल से, चार साल से, मेरे जैसे मैंने लास्ट PNST भी करवाया था, इसके पहले वाला भी तैयारी करवाया था ना, तो बहुत स्टूडेंट ऐसे हैं जो दो साल से, चार साल से तैयारी कर रहे हैं, कुछ दो महीने से भी कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट इस समय पे आके और एकदम मतलब उनकी हार्ट बीट बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि हार्ट बीट बढ़ती है विचारों से। एकदम से जैसे एग्ज़ाम आती है तो वो ये नहीं सोचते हैं कि चलो अब मेरा समय आ गया, जितनी मैंने तैयारी करी थी तो उसका अब मुझे रिजल्ट मिलने का सही समय आ गया। ऐसा नहीं सोचते हुए वो ये सोचते हैं कि अरे कल एग्ज़ाम है, अगर पेपर बिगड़ गया तो क्या होगा, अगर अच्छे से नहीं गया तो क्या होगा, अगर ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या होगा। तो देखो, नेगेटिव मत सोचो, क्योंकि अगर आपने आज के सम आज की रात नेगेटिव सोचा, आज की रात बढ़िया नींद लेना, शानदार, बिल्कुल मस्त वाली, है ना। और अगर आप ये वीडियो सुबह देख रहे हैं तो बिल्कुल चिंता नहीं करना, जो होगा अपने फेवर में होगा। क्योंकि अगर आप चिंता करेंगे तो चिंता से ये होता है कि जितना हमने पढ़ा है ना वो भी भूल जाते हैं हम ज़्यादा चिंता करने से, है ना। और अगर हम चिंता नहीं करते और ऊपर वाले के ऊपर विश्वास करते हैं और थोड़ा सा रिलैक्स रहते हैं, तो अगर कोई चीज़ आपने एक बार भी पढ़ी है वो भी एग्जाम के टाइम पे याद आ जाएगी। और ज़्यादा चिंता करेंगे तो आपने दस बार पढ़ी है वो भी भूल जाओगे, क्योंकि आपको पता है कि जब हम ज़्यादा चिंता करते हैं तो हार्ट बीट बढ़ती है, है ना, बीपी हाई लो होने लगता है। तो अपने को ऐसा काम नहीं करना, चीज़ चीज़ें अपने फेवर में होगी, अपना पेपर बहुत बेहतरीन जाएगा, एक नंबर शानदार वाला जाएगा। बस आपको रिलैक्स रहना है, आराम से समय पे सो जाना है, है ना, दस बजे ग्यारह बजे। ऐसा नहीं कि रात भर पन्ने पलटते रहो और रात भर पन्ने पलटते रहो, नींद ही नहीं मिली, इधर सुबह ऊर्जा ही नहीं मिल रही अपने को। रात को जब हम सोते हैं ना तो रात में इसलिए सोते हैं ताकि हमारी बैटरी चार्ज हो जाए। जैसे फ़ोन होता है तो फ़ोन को हम चार्ज पे लगा के सो जाते हैं, तो सोचो फ़ोन को भी चार्ज करने की ज़रूरत पड़ती है तो हमको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आराम से दस ग्यारह बजे सो जाओ और चिंता नहीं करना ज़्यादा, तनाव नहीं लेना सोते समय क्या होगा। सोते समय ये सोचना कि अब मैंने जो इतने समय तैयारी करी उसके रिजल्ट का अब सही समय आ गया है, अब मेरी परीक्षा का समय आ गया है, कल मैं आराम से परीक्षा दूंगी और सुबह उठ के बढ़िया एग्ज़ाम हॉल में जाऊंगी, पेपर दूंगी। और मुझे पूरा यकीन है मेरे ईश्वर के ऊपर, भगवान के ऊपर जिनकी मैं पूजा करती हूँ, कि मेरा पेपर बहुत बेहतरीन जाएगा, मुझे किसी बात की कोई चिंता नहीं है। ठीक है, एक रामायण में एक चौपाई आती है कि तुलसी भरोसे राम के निर्भय होकर सोए।
अनहोनी होनी नहीं और होनी होए सो होए, है ना। तुलसी भरोसे राम के। तुलसीदास जी जो थे ना, तो वो जब बहुत छोटे थे तो उनकी माँ गुजर गई, कोई नहीं था घर में, है ना, अकेले थे, तो अंधेरा बहुत ज़्यादा था, बारिश हो रही थी, तो उन्होंने उस समय ये पंक्ति लिखी कि तुलसी भरोसे राम के निर्भय होके सोए, अनहोनी होनी नहीं, होनी होए सो होए। तो इसलिए आपको भी भगवान के भरोसे रह के और आराम से अच्छी नींद लेनी है, खुश रहना है, है ना। तो कल जो आपका होने वाला है, ये समझ लो जैसे हम जब किसी की शादी होती है, शादी में जाते हैं तो कैसे बढ़िया तैयार होते हैं, खुश होते हैं, कल तो मैं नाचूंगी, है ना। तो वैसे ही आपको कल जो आपकी एग्ज़ाम होने वाली है, तो ये आपके इतने समय जो आपने दिया उसका फल मिलने वाला है आपको, है ना। जो इतने समय से आपने तैयारी करी उसका फल मिलने वाला है, तो हमको खुश होना है। ये हमारे लिए एक तरह से त्यौहार होना चाहिए। ऐसे थोड़ी कि अपन टेंशन लेके बैठ गए, मम्मी मम्मी मेरा क्या होगा, मम्मी मेरी टेंशन हो रही, मम्मी भी टेंशन में, उधर पापा अलग टेंशन में ना, अपन भी टेंशन, ऐसा काम नहीं करना। बढ़िया अच्छे से खुश होना। सुबह जब परीक्षा देने जाओ, मम्मी पापा के पैर वैर छूना, दादा दादी हो तो उनके पैर वैर छूना, उनका आशीर्वाद लेना, भगवान का आशीर्वाद लेना और बढ़िया अच्छे से जाना, और आपका पेपर बहुत ही बेहतरीन जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। ऊपर वाले पे विश्वास करो, अच्छा पेपर जाएगा, ठीक है। तो जिन लोगों को बिल्कुल चिंता नहीं हो रही है और वो खुश हैं, बोले सर हम बहुत रिलैक्स हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, तो वो इस वीडियो के कमेंट में लिख दें कि सर मैं बढ़िया हूँ, रिलैक्स हूँ और थैंक यू। थैंक यू किसको बोलना है? मेरे को नहीं, ऊपर वाले को, क्योंकि ये ऊपर वाले ने आपके लिए वीडियो बनवाया है, ठीक है। तो कमेंट में ऊपर वाले को थैंक यू लिखना है और अच्छे से अपने एग्जाम को देना है, ठीक है भैया। चलो, तो कोई टेंशन नहीं लेगा, सब बहन बेटियां बढ़िया अच्छे से नींद निकालेगी रात को और सुबह उठ के पेपर देने जाएगी और डेफिनेटली आपका पेपर बहुत ही बेहतरीन जाएगा, ठीक है। चलिए okay, bye bye, take care and best of luck, bye.